मोकामा में दो पुरुष ने एक दूसरे से शादी कर ली, यानी कि समलैंगिक विवाह। दोनों पुरुष मोकामा के ही रहने वाले हैं, जहां दोनों ने बकौली राजा बाड़ की उमानाथ मंदिर में भगवान को साक्षी मानकर एक दूसरे से शादी की है, जिसके बाद ये खबर आसपास के इलाके में फैल गई और वहां रहने वाले कई लोग ने इसका विरोध भी किया। लोगों का कहना है कि इस तरह की शादी समाज में बुरा असर डालती है। अब नमस्कार, मैं नेहा चौधरी, कैमरा पर्सन विशाल के साथ, और आप देख रहे हैं जनता जंक्शन। दिल्ली, मुंबई जैसे बड़े-बड़े शहरों में आपने समलैंगिक विवाह के बारे में तो जरूर सुना होगा। हालांकि इन बड़े शहरों में ये सब आम बात है। आए दिन खबरों में हम समलैंगिक विवाह के बारे में सुनते हैं। हाल ही में कोलकाता में समलैंगिक विवाह का मामला सामने आया था, जहां अभिषेक राय और चैतन्य शर्मा नाम के दो युवक 3 जुलाई को एक दूसरे से शादी करते हैं। अभिषेक राय के बारे में पता चला कि वह पेशे से डिजाइनर है। जिस शख्स के साथ अभिषेक ने शादी की वह डिजिटल मार्केटिंग क्षेत्र में काम करते हैं। इस तरह की तमाम खबरें मेट्रोपॉलिटन सिटी या फिर बड़े शहरों में आए दिन आती रहती है, लेकिन बिहार से समलैंगिक विवाह का मामला शायद पहली बार आया है। बिहार के मोकामा में मैनक टोला के रहने वाले 22 वर्षीय राजकुमार ने 4 दिन पहले अपने दोस्त, जिनका नाम सुमित कुमार है, उनसे चोरी छुपे शादी कर ली। चोरी छिपे शादी इसलिए क्योंकि आसपास के लोगों को इस बात की जानकारी नहीं थी। अगर होती तो शायद आसपास के लोग इसका विरोध करते। इसी वजह से दोनों युवक ने चोरी छिपे एक दूसरे से शादी करने का निर्णय लिया। शादी बकौल राजा बाड़ के उमानाथ मंदिर में हुई। वहां दोनों युवकों ने भगवान को साक्षी मानकर एक दूसरे से शादी की। सुमित कुमार मोकामा के ही गुरुदेव टोला के रहने वाले हैं। शादी के बाद राजा कुमार और सुमित कुमार दोनों लहरिया टोला में एक किराए के मकान में रहते हैं। हालांकि इस बात की जानकारी अभी दोनों युवक के परिवार को नहीं लगी है कि उन्होंने पुरुष से शादी की है, लेकिन अब दोनों युवकों ने निर्णय लिया है कि वे अब इस शादी को सभी लोगों के बीच लेकर जाएंगे, यानी कि अब वे इस शादी को छिपाकर नहीं रखना चाहते। राजा कहते हैं कि जब इस बात की जानकारी परिवार वालों को लगेगी तो वो इस शादी का विरोध करेंगे, लेकिन अब वे दोनों परिवार वालों के विरोध को सहते हुए एक दूसरे के साथ जीवन भर साथ रहना चाहते हैं। उन्होंने कहा कि अगर परिवार वाले विरोध भी करते हैं तो भी हम लोग साथ रहेंगे और एक दूसरे का हाथ कभी नहीं छोड़ेंगे। दोनों ने कहा कि चाहे कोई कितनी भी कोशिश क्यों ना करे, हम दोनों एक दूसरे से अलग नहीं होंगे। राजा सफाई का काम करते हैं और उनकी दोस्ती सुमित से 1 साल पहले हुई थी, जिसके 6 महीने बाद से दोनों ने शादी करने का निर्णय लिया था और मोकामा के बकौली राजा बाड़ के उमानाथ मंदिर में जाकर दोनों शादी कर ली थी। हालांकि अब इस बात की जानकारी लोगों को लग गई है। आसपास के लोगों का कहना है कि उन्हें इस बात की भनक पहले से ही थी कि इन दोनों युवकों में समलैंगिक संबंध है, लेकिन अब शादी के बाद दोनों युवक राजकुमार और सुमित कुमार ने ये फैसला लिया है कि अब वे इस शादी को छिपाएंगे नहीं, बल्कि सबके सामने लेकर जाएंगे।
अगर इनका परिवार या गांव के लोग इसका विरोध करते हैं तो भी उनके विरोध को सहते हुए एक दूसरे के साथ रहेंगे, यानी कि एक दूसरे का साथ निभाएंगे। बाकी आप बिहार में हुई इस समलैंगिक विवाह के बारे में क्या सोचते हैं, कमेंट बॉक्स में बताइएगा और आगे की खबरों के लिए देखते रहिए Janta Junction. धन्यवाद।